Canada के immigration minister mister Mark Miller ने जो कल बड़ी अनाउंसमेंट्स की हैं, उसकी डिटेल्स मैं इस वीडियो में दूँगा। उसकी पूरी आपको डिटेल जानकारी इस वीडियो में दूँगा ताकि आप उससे अपडेट हो सके और जो मार्केट में कुछ अफवाहें भी फैल रही हैं उससे बच सके।
Bells Overseas, the sound of your future.
Hello everyone, मैं kapilbhatia bells overseas से। bells overseas से आप किसी भी कंट्री की study visa assessment free of cost करवा सकते हैं 62920-62920 पे कॉल करने के बाद। तो Canada में जो मिस्टर मार्क मिलर ने रिसेंट अपडेट्स आई हैं हमारे पास, वो ये है जो बड़ी अनाउंसमेंट है। एक तो उन्होंने कैपिंग कहा कि कैपिंग करेंगे। कैपिंग में उन्होंने कहा कि अब हम 35% कम वीज़ास देंगे 2023 के मुकाबले, यानी कि 2023 में जितने वीज़ास दिए थे उससे 35% कम देंगे 2024 में। तो इसमें कोई घबराने की बात नहीं है, 35% की फिगर तो वैसे डाउन हो जानी है क्योंकि डबल जी आई सी हो गया, अब 35% तो वैसे ही वन थर्ड फाइलें कम लगेगी, तो इसमें कोई भी वो बड़ी अनाउंसमेंट नहीं है। उन्होंने कहा कि three lakh sixty four thousand visas हम देंगे, तो इतने को वीज़ाज ही हम एक्सपेक्ट कर रहे थे 2024 में। तो इसलिए स्टूडेंट्स को कोई घबराने की जरूरत नहीं है, बल्कि आप ये मान के चलिए कि जिनकी भी फाइल लगी हुई है एम्बेसी में उनको रिजल्ट्स पॉजिटिव आएँगे, क्योंकि अब उनको पता कि आने वाले टाइम में आगे कम फाइल्स लगनी है, तो जो फाइल ऑलरेडी लगी है उनको पॉजिटिव रिजल्ट्स आएँगे। आज ही हमारे दो वीज़ा अप्रूवल सुबह सुबह आई हैं, तो इस अनाउंसमेंट की कल ये अनाउंसमेंट हुई है और आज सुबह हमारे दो वीज़ा अप्रूवल्स आई हैं, तो स्टूडेंट्स को इसलिए चिंता करने की जरूरत नहीं है। अब जो रिजल्ट्स लगे हुए हैं उनको पॉजिटिव रिजल्ट्स मिलने की पूरी प्रोबेबिलिटी है, क्योंकि उनको भी पता कि आगे आने वाले टाइम में फाइल्स कम लगेंगी। प्लस ये उन्होंने कैपिंग कहा कि हम कैपिंग करेंगे। कैपिंग उन्होंने कहा कि ये 2 साल तक रहेगी, कि ये 2 साल तक हम इतने ही स्टूडेंट्स बुलाएँगे। प्लस उन्होंने कहा कि प्रोविंस वाइज कैपिंग करेंगे। प्रोविंस वाइज जैसे Canada में आपको पता है 10 प्रोविंस है, ओंटारियो जहाँ टोरंटो पड़ता है, वैंकूवर है जहाँ ब्रिटिश कोलंबिया मिलता है, हर एक को वो कोटा अलॉट करेंगे कि उनको प्रोविंस वाइज कोटा अलॉट करेंगे। होता क्या था Canada में कि Canada में सारे जो इमिग्रेशन है उसका सारा जो ठीकरा था वो फेडरल गवर्नमेंट पे आ जाता था कि Canada की गवर्नमेंट ये कर रही है। अब वो अपनी हर एक प्रोविंस को उन्होंने बोल दिया कि आप अपना फिक्स करेंगे कि उनको कितने स्टूडेंट्स की ज़रूरत है, तो उसी के अकॉर्डिंगली वो फेडरल गवर्नमेंट उनको परमिशन देगी कि हाँ इतने स्टूडेंट्स आप बुला सकते हो। तो उसके लिए उन्होंने एक अटेस्टेशन सर्टिफिकेट रखा है कि जैसे हम पहले क्यूबिक में अप्लाई करते थे मॉन्ट्रियल में, वहाँ से सी ए क्यू लेना पड़ता था, इसी तरह हर एक प्रोविंस से उनको अटेस्टेशन सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा। तो ये एक मैंडेटरी कर दिया उन्होंने अटेस्टेशन सर्टिफिकेट। इसके अलावा जो स्पाउस है वो अलाउड नहीं है। स्पाउस अब उन्होंने कहा कि बंद हो जाएगा, लेकिन उसकी अभी डेट अनाउंस नहीं की। जिनकी अभी तक फाइल्स लगने वाली पेंडिंग है वो इमीडिएटली फाइल लगा सकते हैं, जिनका स्टडी परमिट आ चुका है वो अपनी फाइल्स आगे लगवा सकते हैं, या जिनके स्टूडेंट्स वहाँ पर हैं वो भी अभी फाइल लगा सकते हैं जब तक कि डेट अनाउंस नहीं होती। जैसे डेट अनाउंस हो जाएगी उसके बाद आप अपनी फाइल नहीं लगा सकेंगे। लेकिन ये रूल सिर्फ मास्टर्स और पीएचडी वालों के लिए एप्लीकेबल नहीं है। तीसरा है, उन्होंने जो गाज गिराई है, सबसे जरूर बड़ी गाज वो गिराई है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप पे। जैसे कि आपको पता है कि सेंट क्लेयर है, उसका जो मेन कैंपस है वो विंडसर है, लेकिन जो एकुमन कैंपस है वो एक सैटेलाइट कैंपस है। तो उसमें जो स्टूडेंट्स पढ़ने जाएंगे उनको वर्क परमिट नहीं मिलेगा। जो भी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप थी, क्या किया था कि जो मेन कॉलेजेस थे उन्होंने क्या किया था कि सैटेलाइट कैंपस ले लिए थे। अब सैटेलाइट कैंपस में क्या हो रहा है, आपको पता है कि मेन कॉलेज वही रहता है कि वो किसी भी प्राइवेट कॉलेज को लेके उसके साथ पार्टनरशिप करके वो अपना उसको पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में ले आते थे। तो उनका भी जो बंद है वर्क परमिट वो है फर्स्ट सितंबर के बाद जो जाएंगे, जो मई इनटेक में जा रहे हैं या जो पहले स्टूडेंट जा चुके हैं उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है, उनको पोस्ट स्टडी वर्क परमिट मिलेगा। लेकिन जो फर्स्ट सितंबर के बाद इन पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप वाले कॉलेजेस में जाएंगे तो उनको पोस्ट स्टडी वर्क परमिट नहीं मिलेगा। तो अवॉइड कीजिए वहां पर जाने से। और दूसरा, वर्क परमिट को लेकर एक बड़ी चेंज आई है, वो ये है कि जो भी पीजी कोर्सेज के लिए जा रहे हैं उनको थ्री ईयर का पोस्ट स्टडी वर्क परमिट मिलेगा, चाहे वो एक साल का डिप्लोमा लेके ही जा रहे हैं तो भी उनको थ्री ईयर का पोस्ट स्टडी वर्क परमिट मिलेगा। बट इसमें भी अभी डिटेल्स आनी बाकी है कि कौन कौन से कोर्सेज में जिनको थ्री ईयर का पोस्ट स्टडी वर्क परमिट मिलेगा। यानी कि अगर आप मास्टर्स के लिए जाते हैं या पीजी डिप्लोमा के लिए जाते हैं तो आपको थ्री ईयर का पोस्ट स्टडी वर्क परमिट मिलेगा। तो इसमें ये नहीं है कि यूजी में कोई चेंज आई, यूजी में अभी तक चेंज की उन्होंने कोई अनाउंसमेंट नहीं की, जैसे ही वो अनाउंसमेंट आएगी वो भी हम आप तक पहुंचाएंगे। तो अगर फिर भी आपकी कोई भी क्वेरी है, क्वेश्चन है, आप नीचे कमेंट कर सकते हैं, हम हर कमेंट का आपको जवाब देंगे।
Bells Overseas, the sound of your future.